Zombie attack, alien attack, nuclear attack, robot attack और वायरस अटैक, इन सारे अटैक से राइटर्स ने बहुत बार दुनिया खत्म की और बोर हो गए। अब बारी है सूरज देवता की, जिनके गामा रेडिएशंस मचा रहे हैं पृथ्वी पर तबाही Netflix की Yakamoz S245 सीरीज में। इमेजिन कीजिए कि आप दिन में नीले नीले समुंदर की गहराई में खो रहे हो, नज़ारे देख रहे हो और रात में ऊपर आओ तो दुनिया खत्म, सब मर चुके हैं, जिंदगी का नामो निशान नहीं है। शौक लगा? इंजीनियर अरमान और उनके साइंटिस्ट दोस्त डेफने, राना, फेलिक्स और चेम को भी लगा। जब ये लोग ऊपर आते हैं और अब पाते हैं कि जान बचाने की उम्मीद सिर्फ एक है, सबमरीन Yakamoz S245, जो कोइंसिडेंटली रात में उसी वक्त शोर पर पहुंचती है जब अरमान और उनकी टीम याकामोज के नेवी कमांडोज और अरमान की टीम जाती है शहर के अंदर और पाती है लाशों के ढेर। सब समझ जाते हैं कि भैया जी दिन का उजाला सबके लिए बन गया है मौत का फंदा। सर्वाइवल का एक ही तरीका है, सबमरीन में जाओ और समंदर की गहराई में छुप जाओ। बट ये सब इतना आसान थोड़ी है, इंसान है, जहां भी जाएगा लड़ेगा। और अब तो सवाल है सर्वाइवल का, जिसके लिए चाहिए खाना, जो कि है नहीं। सबमरीन Yakamoz S245 के अंदर एक के बाद एक इवेंट्स, कॉन्स्पिरेंसी और सैक्रिफाइस कहानी में लाते हैं एग्रेशन, इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स की मौत दिल में पैदा करते हैं टेंशन, और लास्ट मिनट में खुलता है वो सस्पेंस जो देता है उत्तरी वाला इमोशन। अब डाइव करते हैं हाई पॉइंट्स और लो पॉइंट्स की तरफ। हाई पॉइंट्स है टाइट राइटिंग, अरमान, डेफने और कमांडर उमत का रोल करने वाले एक्टर्स की एक्टिंग और सबमरीन के टाइट स्पेस में गुड कैमरा एंगल्स और एडिटिंग। गर्ल्स, अरमान की गुड लुक्स को भी दो पॉइंट एक्स्ट्रा दे सकती हो। सात एपिसोड्स हैं 40 से 45 मिनट के, जो कि एक ही दिन में निपट जाएगा क्योंकि सीरीज काफी क्रिस्प है। एक दिन में नहीं निपटाना चाहो तो दो दिन में निपटा लेना, काम धाम भी है ना। लो पॉइंट्स हैं शुरू के दो एपिसोड्स जो कि लेते हैं टाइम कैरेक्टर्स को सेट करने के लिए। ये काम दो की जगह एक एपिसोड में भी हो सकता था। शो का एंडिंग क्लिफ हैंगर है, मगर ऐसा लगता है कि एकदम से एक अलग ही कॉन्स्पिरेंसी शुरू हो गई है। मतलब आखिरी एपिसोड में शुरुआत में ही सस्पेंस खुलता है और फिर इनको एक जगह जाना होता है। वहां जाते ही boom, something completely out of the blue. अब इसे हाई पॉइंट मान लो या लो पॉइंट, मुझे थोड़ा सा आउट ऑफ द सिंक लगा, but all in all it is a worthy binge watch. तो देखिए और बताइए कमेंट सेक्शन में कि सन अटैक वाला Yakamoz S245 आपको कैसा लगा, और ये भी बताइएगा कि सन अटैक नाम Yakamoz S245 से ज्यादा बेटर है या बेकार। बाकी वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा, नहीं पसंद आया तो माफ कर दीजिएगा। Thank you for your time.